आपका स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे लितिन सेथी बिजनस स्टैंडर्ड की रिपोर्टर हैं बहुत इंवार्मेंट पे और एकॉलोजी पे बहुत सारे काम किये हुए हैं कुमार संभव जो की लैंड कॉन्फिक्ट फोरम में हैं और बिजनस स्टैंडर्ड के साथ भी जुड़े हुए हैं आप लोगों ने अभी लिखा है जो अराविली हिल्स फरिदाबाद गुर्गाओं के बीच में जो जमीन है उस पे करीब 400 एकर एक हिसाब से बेनाम बेनामी ओनर्शिप हो गया है इस वक्त पातंजली का तो इससे आपको क्या लगता है कि कोई कानूनी प्रावलिम रहा है या कुछ और इसमें मकसद है मैं एक हैल से दो तीन पेच हैं इसमें एक सुप्रीम कोर्ट ने 2011 या 12 में कहा था कि इस किसम की जमीने इनको गैर मुमकिन पहाड बोलते हैं हर्याना में बेसिकली ऐसी जगाएं जो पहाडी हैं जहां पे खेती नहीं लोग बोलते हैं लोग बोलते ये ना होतो ना पानी होगा ना हवा होगी दिल्ली और इंसीयार में तो 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ऐसी जमीने जो हर्याना की हैं ये पंचायतों के पास जानी चाहिए किसी और का हक नहीं है इन पे और ये कॉमन्स की तरह रहनी चाह कि ये सारी जमीने बहुत सालों से ऐसी गल्टी से बिक रही है या फ्रॉड में बिक रही है इनको वापिस पंचायत में दिया जाए तो पंचायत के तरफ से पहल कद भी हाँ सरकार के कहने पर ही उस टाइम 2011 में अफसरों ने बोला कि आप वापिस लीजे अपनी जमीन तो गा केस चलता कोर्ट में पहुंचा लोकल कोर्ट में हलके खिषता रहा तब अचानक पता चला कि जिनके केस डाला था कई हजार लोग थे तब तक बहुत लोग खरीद भी चुके थे पता चला वह नहीं है उन दो-चार लोग और सामने आये बोला कि हम लें इन सबसे हमने हक ले ने दूसरों को दे दिया और जब हम लोग जब पहुंचे एक तरीके से कहानी के मोड पे तो देख हमने वो कागर्स देखे जो इन तीन चार लोगों ने डाले थे कि बोलते हम खड़े आगे इन चार सुलों के बहाब पे तो हमें दिखा कि तीन चार लोग अपने लिए नह नाम कर रहे थे और बहुत कॉंप्लेक्स एक कॉर्पेट मेकानिजम और वेब बनाया हुआ था कंपनी का प्राइवेट सेक्टर फर्म पार्टनर्शिप फर्म अलग अलग तरीके से पैसा रूट करके ये चार-पांच लोग जो थे पटंजली ग्रूप के बहाफ पे कंपन परल्म तो कर यहां पर यहां पर यहां पर यह सब नहीं हो रहा था तो क्रीम इस वक्त आप 20-600 छार्ट सो एकर जमीन ऐसा जो की पातंजली जुप के पास इस्वक्त ऑब 58ije कि इस चार्ट सो एकर का मकसद क्या है क्योंकि एक strategic जगह पे तो है गुरगाउं फरिदाबाद रोड पे जो आप हाई वे बनने वाली है- एट लेν हाई वे आपने लिकआ है बनने वाली है तो यह और दिल्ली और गुरगाउं फरिदाबाद तीनों के बहुत करीब का जमीन है तो इसकी एक अलग एहमियत हो सकती है एक कॉमन से अगर प्राइविट हो जाती है तो बताएंगे कि यह पावर अवेटर्नी वगारा का खेल क्या है तो वही जो नितिन बोल रहे थे कि वो 2011 का एक सुप्रीम कोड का ओर्डर था वो सुप्रीम कोड का ओर्डर एक हर्याना के स्टेट लौ के ऊपर था तो जो की लौ बोलता है कि जो कॉमन लेंड्स है वो पंचायत और लोगों के कॉमन यूज के लिए हैं उसमें किसी का भी व्यक्तिगत मालिकाना हक नहीं होगा तो होता यह है कि जैसे गाओं का प्राइवेट लेंड मान लिए जिए आपको पता नहीं है कि कहा हैं एक नॉमिणल शेर है कि मेरा अगर एक एकर है तो चार तीन एकर मेरा कॉमन लेंड में शेर होगा तो उसको लोगों को ऐसा जब रियल एस्टेट का भूम होता है तो उन्होंने बोला कि आपने खरीद लिये वोई नॉमिनल शेर तो ऐसे डील इस उम्मीद के साथ और उसका फिर हमको पूरा हिस्सा मिल जाएगा प्राइविटाइज होने से इसका प्राइस भी बढ़ जाएगा तो बड़ा सस्ते प्राइस में गाउंवालों से खरीड लेते हैं गाउवाले भी ये सोच के की हमें तो पता ही नहीं है क्या है इतना मिल रहा है तो उसमें वो तो जगावे में आजाते हैं। प्रक्रिया शुरू हो गया लेकिन क्योंकि law में allowed नहीं है उसका sale और privatization allowed नहीं है तो sale register नहीं हो सकती है। उसके फिर हर्याना सरकार ने order भी निकाले थे कि ऐसा यहां पे कोई भी register नहीं होगा बिना पंचायत की अनुमती के और बिना सरकार की अनुमती के कोई भी sale register नहीं हो अरे हक जो है उनके आप वह power of attorney sign करते हैं आप अलग अलग देश के हिस्सों में register करवा रहे हो हर्याना और दिल्ली छोड़के कोई कलकत्ता में हो रही है कोई नौइडा में हो रही है क्योंकि आप हर्याना में यह नहीं कर सकते हैं दिल्ली में तो बैंडी है power of attorney से करते हैं हला कि कोई चीज power of attorney irrevocable होता नहीं है और हकीकत तो यह है कि यह सिर्फ कानूनी एक page है बाइपास करने के लिए law जो है कि आप जमीन को alienate नहीं कर सकते हो किसी और के हाथ पे transfer नहीं कर सकते हो खास तोर से जब एक common land है जिस पे आपका सिर्फ हिस्सा है पर आपका मालिकाना नहीं है और उसमें power of attorney में वह language भी बड़ा clear होता है कि मेरी तरफ से आप इसकी सारा commercial transaction इस land पे आप कर रहेगा इसको बेचना चाहें तो बेच सकते हैं जो भी इस पे करना चाहें आप कर सकते हैं तो इस तरह से वह उसमें वह दे देते हैं दिल्ली में तो आपको याद होगा यह बहुत बड़ा पहले एही खेल था कि power of attorney mutation की उस तरह की चीज थी नहीं तो power of attorney से ही लोग बेचा के ना करते हैं इसमें हमने यह पाया कि जब हम यह power of attorney documents थोड़ा टोलने लगे ध्यान से कि प्रवीन कुमार शर्मा जिनका नाम हमने कहानी में लिया भी है तो वह power of attorney लेकिन कहीं कहीं जगा नाम मेंचन आता था कि वह जो है एक authorized representative है इस एक्स या वाय कंपनी के तो हम फिर उस एक्स और वाय कंपनी को total ले लगे तो वह क्या है तो ढूंडा कि वह कंपनिया जो है पिछले साल तक सन 16-17 तक कम से कम पतांजली ग्रूप की थी फिर वह पतांज transactions हो रहे हैं या money transactions हो रहे हैं advances लिये जा रहे हैं दिये जा 유讲 और बहुत सारे transactions जो है जमीनों के लिए हो रहे हैं और टटोल टटोल टोलते हमने देखा कि फिर kot का नाम ऑनने लग गया कि चा-कोर्ड में ही Zमीने खरीदे जा रही है जो गाव यह उसी गाउं में घृदी जा कि दो गवंबाद आए कि हम लोग भी वर्ट जे खोर हुआ है गाओं में लोग जाए हैं जपने कभड़ देखे, सब में जबिए कुछ दिख रहे हैं मुमकिन है質 III कंपनी अभी जानते भी नहीं अगर संबह आइटिंक कर रहे थे जब रिसर्च तो देखा कि ओर्डर से एक टाइब दो बार ओर दिये गए थे ओफिशल्स ने बोला कि आप इंवेस्टिगेट करिए कि यहां पर ब्लैक मनी की इंवेस्टमेंट हुई है कंपनी जुआरा और इंवेस्टिकेशन से पता चले और आपका ख्याल से क्योंकि सिर्फ आप जूर्निस के रूप में इतने गहराई में शायद नहीं पहुँच पाए तो इसका दायरा और बड़ा हो सकता और एक गाउं की बात कर रहे हैं आप कोट सिर्फ एक गाउं की बागी जगर पे हो सकता है हमने जब कंपनियों के रिक कर रहा है इसके सब्सक्राइब बड़े पैमाने पर इसका और एक आपका हिस्सा है आपका इंवेस्टिकेशन का कॉंसॉलिडेशन की बात शुरू हुई है और इस कॉंसॉलिडेशन से यह उमीद है कि 400 एकर को एकठा किया जाएगा अब तब एक ब्लॉक 400 एकर का शायद इ सब्सक्राइब यह वहां पर मिलेगा जिसको आप रियल एस्टेट रिसॉर्ट बनाना बेचना रिसिडेंशल पर परसिस के लिए किसी भी चीज के लिए इस्तबाल कर सकते हो क्योंकि एक्चियली बने जो कहा दिल्ली गुरगाओं और फरीदवाद तीनों से बहुत पास हो आपको पता ही नहीं की प्लॉट कहां पर है वो उन्होंने बेच डाला अब यह इन कंपनियों के पास है जब कंसॉलिडेशन होगा कंसॉलिडेशन वैसे सर्फ खेती की जमीन का होना चाहिए पर अब सरकार ने बोल दिया है कि हम पहाड का भी करवा देंगे तो जब कंसॉल इन्वेस्टमेंट की कॉस्ट पर जाती है आपकी अच्छी जमीन अच्छी लगती है क्योंकि आप चारलें हाइवे भी बनवा सकते हैं तो तीन-चार चीज़े कंसॉलिडेशन कर रहा है जिससे उन लैंड जो कोई लैंड डिमार्केट ही नहीं तो डिमार्केट हो जाएग कि जाधा पार्फुल फोर्स होती हैं कंसॉलिडेशन में तो ऐसा मुम्किन करवा पाती है कि उनके पार्सल हमेशा हाईवे के आसपास ही हो यह अच्छी जगाओं पे मिले पानी पानी हो अलग इस पे बात आती है कि लैंड यूस अरावली में वैसे इस तरह करने का कोई सं अरावली में दो तीन लेयर की प्रोटेक्शन है और उसको चानबूज के इन में से बहुत सारे लीगल प्रोटेक्शन को पॉलिसी को काफी वेग रखा गया है भी तक तो एक तो एक तो सुप्रीम कोट का उनी सो चानवे का एक और है कि जहां पर लीगली फॉरेस्ट आपक हिली फॉरेस्ट और वेजिटेशन ग्रीन वेजिटेशन अरावली के हैं उन सब को राज सरकारों को लीगल फॉरेस्ट के रूप में आइडेंटिफाई करना है एक और है सुप्रीम कोट का इस पे अभी तक प्रक्रिया सब चल रही है और इस पे डिली डिलेंग हो रही है तो अब हितक नहीं किया है सो पर्यावर्न मंत्रालय ने बहुत सारी चिटियान लेखी हैं हरियाना सरकार को कि आप क्यों नहीं कर रहे हैसको करो एंजी टी ने भी बोला है तो हरियाना गॉवर्मेंट उस पे काफी लटकाया हुआ है प्रऊसेस तो जो भी अरावली की हिल् लीगल फॉरेस्ट हो जाते हैं फिर उसमें कोई भी आप प्रक्रिया नहीं कर सकते हो दूसरा तो यह उन्होंने नहीं किया भी तक दूसरा एक पर अभी भी इसको अगर किया जाए तो फॉरेस्ट डिकलियर होना है होना है हाँ यह मतलब हम लोग ने अब देखा और काफी है तो देखती है तो एक यह हैं दो ऐसी किसम की और लेयर्स हैं प्रोटेक्शन की जो इन्वार्मेंटल रीजन से हैं जो सरकार नहीं लगने दे रही है जैसे एक हमने देखा कि एक सेंट्रल गर्वर्मेंट ने चिट्थी लिखी कि आप अराबली एक नोटिफिकेशन है प अराबली है भी तो कलम के कागस पे हमने उसको पह सकते नहीं है तो अब आप जब है नहीं तो बचाएं क्या और एक और अभी भी मतलब हाल ही में एक बहुत ही इंट्रस्टिंग इन्होंने सरकार ने एक और कदम उठाया था एक पंजाब लैंड प्रजर्वेशन एक्ट है हर्याना का बहुत पुराना है तो उसमें यह है कि बहुत सारे जो अराबली के सेंसिटिव एरियाज हैं उनको इसके अंदर प्रटेक्शन दिया गया है कि आप उसमें कुछ नहीं कर सकते फिर सुप्रीम कोड के एक और के बाद वो सारे लीगली फॉरेस्ट हैं उसके अंद पंजाब लेंड प्रेजर्बेशन एक नहीं लगेगा तो वहां वहां जो जो अरावली है वो सब इससे उसका प्रोटेक्शन हट जाएगा और यह कोट में जितना भी अच्छा खासा लेंड है जो कॉमन लेंड है जो पील पी के अंदर आता है उससे यह प्रोटेक्शन हट जाता और उसमें पर्मीशन सारी मिल जाती दो दिन बात सुप्रीम कोट ने हलांकि सू मोटो लेकर उसको स्टे करा दिया तो वो रुख गया है लेकिन इस तरह की इन्होंने काफी कोशिशें सरकार ने पहले करी हैं यह प्रोटेक्शन हटाने की अरावली से इस वक्त आप ही हैं कि आप दोनों इस बात को वाकिफ होंगे की केंडर सरकार राज्य सरकार दोनों मिल के इस तरह की इन्वार्मेंटल प्रोटेक्शन जितने हैं उस सब को कमजोर करने में लगे हैं इस वक्त यह भी कह रहे हैं कि हाईवेज अगर बनेंगे तो उनका कोई ग्रीड जो ट कर आप मतलब क्योंकि आप स्केल पर बात कर रहे हैं तो अगर आप देखे कि केंडर सरकार ने पिछले इस पिछले रेजीम को खतम पिछले टैनियोर को खतम होने से पहली कई दाव खेल लिये थे एक तरीके से मानते वे कि इस दूसर टैनियोर आएगा तो उसको पूरा कर उसमें इनाँ के चार या तीन चीजां बदलने की प्रयास किया एक इन्वार्मन क्लियरेंस कैसे हो गा उसमें पॉब्लिक हेरिंग कम हो जाए या पब्लिक का रोल कम हो जाए वो अमेंडमेंट लिया इंडियन फॉरेस्ट आक्ट जिसके तहत कम्यूनिटी का थोड़ा कंट कि overall एक regime है जो ease of doing business के नाम पे आप environmental integrity थोड़ी सी और कमजोर कर रहे हैं ऐसा मैं नहीं कह रहा कि जो अभी हमारे पास laws थे बहुत अच्छे थे ना वो business को फाइदा पुचाते थे ना वो environment को rent seeking के बहाने थे लेकिन आप उनको भी simplify कर रहे हैं कि rent seeking एक single window से हो जाए और काम असान से हो जाए कौन rent लेगा यह चेंज हो जाएगा तो एक चीज आप से आखिर सवाल पर इस पर आना चाहता हो पातांजली diversify कर रही है क्यों इसको लग तो नहीं रहा कि खेती इस पर करके अपने लिए दवाई बनाने के लिए यह सब plots खरीद रहे हैं तो इनका क्योंकि उसके लिए 400 एकर खरीदे की जोरत नहीं पड़ता वो तो आप contract farming से ही करा सकते हो तो यह मालिकाना अगर लेना है तो इसकी पीछा और कुछ मकसद हो सकता है commercial मकसद हो what is the long term business model क्या business model में और कुछ करना चाहते हैं मेरे ख्याल से वो diversify कर चुके हैं हम लोग की निगाह नहीं पड़ी यह हमने जिनकी पड़ी उन्होंने ज्यादा बोला नहीं इस बारे में पर जब हम यह टटोलने लगें सरफ एक court का case तो हम दोनों ने देखा जब company के record देख रहे थे लोगों से बात कर रहे थे कि ऐसा काम बाकी और कई जगाओं पर पटांजली कर चुका है तो देरादून के आसपर्स की जमीन है काली मुझे किसी ने बताया है असाम में भी ऐसी जमीने पकड़ ली गई है सरकारी जमीन दे रही है सस्ते में तो मेरे क्याल से पटांजली ग्रूप बहुत diversify कर चुका है कि यह एक real estate game है यह कोई organic food उगाने का नहीं दिखता क्योंकि organic food ऐसी जगह पर आप नहीं उगाएंगे जहां पानी नहीं मिल रहा है बंजर पहाड में तो नहीं करेंगे यह ड्राइब पहाड में नहीं करेंगे जमीन यह ऐसी हैं जो clearly real estate के लिए आप देख रहे हैं बिल शुरू करें तो आप पाते हैं कि वह बहुत चीजों में हाथ डाल चुके हैं वह security agency भी चलाना चाहते हैं वह jeans भी बेचने का कोशिच कर रहे हैं असली पैसा कहां से आता है कैसे आता है इसकी scrutiny अभी भी नहीं हुई है और जो एक ख़बर हम पढ़ रहे था अगर वह सच है तो किस तरह वह अच्छी group जाना चाहरा है और क्या कर रहा है उनका पैसा कहां से कैसे जाता है मेरे ख्याल से हमने सरफ एक tip देखा है सरकार कर सकती है असली में पत्रकार business standard मतलब हम लोग शुक्र गुजारे कि इतना एक महीना कम से कहमें लगे रहन दिया कि इतना कर पाएं पर अगर सच में समझना चाहरे हैं कि यह जाल क्या है तो बहुत मेहनत चाहिए धन्यवाद दितिन कुमार हमारे साथ होने के लिए खौईश यही है कि आप इस तरह की investigation करते रहे और हमारे दर्शकों को बताएं कि आप क्या कर रहे हो और उसकी जाल कित्ती दूर है पातंजली की इस investigations के लिए आपको धन्यवाद आज के लिए इतना ही देखते रहिएगा अडिएख क्लिक